Iron deficiency anemia, iron की कमी से होने वाला एनीमिया। हीमोग्लोबिन, जो ह्यूमन रेड ब्लड सेल्स में एक महत्वपूर्ण प्रोटीन होता है, इसका संबंध विभिन्न शरीर के टिश्यूज में डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन के परिवहन से है। रेड ब्लड सेल्स में हीमोग्लोबिन के स्तर में गिरावट आमतौर पर एनीमिया को जन्म दे सकती है। एनीमिया कई प्रकार का हो सकता है, जिसमें से आयरन की कमी से होने वाला एनीमिया सबसे आम प्रकार के एनीमिया में से एक है। यह स्थिति एक आवश्यक खनिज की कमी के कारण उत्पन्न होती है, अर्थात रोगी के रक्त में आयरन। जब शरीर के भीतर आयरन की कमी के कारण ऐसी स्थिति होती है, तो रक्त संबंधित शरीर के टिश्यूज को आवश्यक मात्रा में ऑक्सीजन ले जाने में सक्षम नहीं होता है। महिलाओं में रक्त में हीमोग्लोबिन के नुकसान के कारण आयरन की कमी से होने वाली एनीमिया एक बहुत ही आम बात है, जो मेंस्ट्रुअल के दौरान या गर्भावस्था के मामले में भारी प्रवाह से होती है। आमतौर पर आयरन की कमी के एनीमिया के प्रारंभिक चरण में इसके हल्के प्रभावों के कारण इस तरह के लक्षणों को नोटिस नहीं किया जाता है। लेकिन जैसे-जैसे व्यक्ति आयरन की कमी से पीड़ित होता है, यह अधिक गंभीर एनीमिक स्थितियों की ओर जाता है। आयरन की कमी के एनीमिया के मुख्य लक्षणों में कमजोरी, पीला या सफेद त्वचा का रंग, ड्राउजीनेस, भूख, सीने में दर्द, सिरदर्द, थकान, अनियमित धड़कन, काम करने में रुचि की कमी, मतली और अन्य शामिल है। गर्भवती महिलाएं अक्सर अपने डाइट में खनिज आयरन के कम सेवन के कारण उपर्युक्त लक्षणों में से कुछ से पीड़ित होती है। आयरन की कमी से होने वाला एनीमिया का इलाज कैसे किया जाता है? आयरन की कमी से होने वाले एनीमिया के उपचार में कुछ चेकअप शामिल है, अर्थात ब्लड सेल्स के लिए टेस्ट, हीमोग्लोबिन की काउंट के लिए टेस्ट और आंतरिक रक्तस्राव के लिए टेस्ट। एक कंप्लीट ब्लड सेल टेस्ट द्वारा एनीमिया का सामान्य रूप से पता लगाया जा सकता है। यदि नहीं तो आगे के टेस्ट की आवश्यकता होती है। आयरन की गोलियों का सेवन इस एनीमिया को ठीक करने में मदद कर सकता है। खनिज आयन सहित स्वस्थ डाइट सहायक हो सकता है। हालांकि यह हमेशा ऐसे किसी भी लक्षण से पीड़ित व्यक्ति के लिए सिफारिश की जाती है कि वह किसी अनुभवी डॉक्टर से परामर्श कर मामले में अधिक सटीक हो। आयरन की कमी वाले एनीमिया के इलाज के लिए ओरल फेरस आयरन सॉल्ट्स के साथ ओरल आयरन थेरेपी प्रभावी होता है। गर्भावस्था के दौरान या बच्चे के जन्म के बाद महिलाओं को आयरन की कमी के बारे में किसी भी प्रतिकूल परिस्थितियों से बचने के लिए नियमित दिनचर्या जांच के तहत होना चाहिए। यदि कोई भी महिला अनुचित पोषण आहार से गुजरती है तो इसे ध्यान में रखा जाना चाहिए ताकि मां और बच्चे दोनों को आयरन की कमी से होने वाले एनीमिया से बचाने के लिए उचित मात्रा में विटामिन और खनिज मिले।
डॉक्टरों द्वारा निर्धारित कुछ परीक्षण और दवाएं ऐसे मामलों में सहायक हो सकती है। कुछ मामलों में सर्जिकल उपचार यदि डॉक्टर द्वारा रिकमेंडेड हो तो मददगार साबित हो सकता है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।